नमस्कार प्यारे दोस्तों, गुड इवनिंग। मैं किरण सागर एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूं आपके अपने परिवार रोजगार विद अंकित पे। जल्दी से सभी लोग क्लास में लाइव आ जाएंगे, जल्दी से कनेक्ट हो जाएंगे। क्लास हो चुकी है आपकी स्टार्ट। आज फिर से हम करने वाले हैं reading comprehension, and reading comprehension का लेवल आज थोड़ा सा ज़्यादा ही बढ़ा दिया है बच्चों। ये रीसेंट एग्जाम के क्वेश्चंस हैं, तो मैं बार बार जो है ईजी ईजी से आपको क्वेश्चंस नहीं करा सकती। ऐसा तो मैं आपके साथ थोड़ा धोखा करूँगी, ये जस्टिस नहीं होगा और मैं जस्टिस करना चाहती हूँ, इसलिए थोड़ी आंखें खोलनी आपकी ज़रूरी है। आपको पता होना चाहिए कि अपने एग्जाम्स में किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं, ये है फाउंडेशन बैच की इंग्लिश की क्लास, जिसमें आप तैयारी कर रहे होते हैं एसएससी के किसी भी एग्जाम के लिए, चाहे वो CGL है, CHSL है, CPO है, या फिर कोई ऐसा एग्जाम है जिसमें इंग्लिश एक सेक्शन या सब्जेक्ट की तरह आती है, उन सभी के लिए आप इस क्लास को डेली देख सकते हैं शाम के 7 बजे। तो चलिए फिर शुरुआत करते हैं आज की क्लास की, और क्लास शुरू करते हैं हम अपने इस पहले पैराग्राफ के साथ। पहला क्वेश्चन, चलिए भाई आइए देखते हैं ये पहला क्वेश्चन बोलता क्या है। और ये देखिए, आप देख पा रहे हैं कि ये पैराग्राफ काफी लंबा चौड़ा तगड़ा दिखाई दे रहा है, ठीक है। और ऐसा नहीं है कि इतना ही है, अभी भाई इसका एक और सेक्शन है, ये रहा एक और सेक्शन, ठीक है। तो दो हिस्सों में इस पैराग्राफ को हम बांट पाए हैं। इस तरह से ये पूछा गया है, 2020 के पेपर में आया था बच्चों ये, CGL के टीयर 2 के पेपर में, यानी कि मेंस के पेपर में कुछ पूछा गया क्वेश्चन था। तो इस तरह के क्वेश्चंस आजकल देखने को मिल रहे हैं। ऐसा नहीं कि बहुत छोटे छोटे से पैराग्राफ ही आते हैं कि आपको पागल बना दूं कि भाई देखो यही आएगा, और एग्जाम में आपकी आंखें खुलें कि आपको पता लगे अरे ये क्या हो गया। तो चलिए फिर शुरुआत की जाए, चक्कर आ गया देखकर। चलिए फिर तो this is the first section. First section को पढ़ेंगे और उसके बाद सेकंड सेक्शन को भी पढ़ेंगे, ठीक है। मेरा मानना यह है कि इस तरह के इतने बड़े बड़े पैराग्राफ्स आते हैं, तो अगर आप पढ़ पा रहे हो, समझ पा रहे हो तो पढ़ लीजिए, और नहीं अगर पढ़ पा रहे हो, समझ में कम आ रहा है, then switch to the questions. Questions के अकॉर्डिंग हम सेंटेंस को फाइंड करेंगे। और तो मैं आपको दूसरा वाला तरीका सिखाना चाहती हूँ। पहला तरीका हम कल सीख चुके हैं कि पैराग्राफ पढ़ना चाहिए। अब मैं आपको कहूँगी पैराग्राफ नहीं पढ़ना चाहिए, पैराग्राफ को सिर्फ स्किम करना चाहिए। तो चलिए स्किमिंग कर लेते हैं, बिना मीनिंग के एक बार जल्दी से पढ़ लेते हैं। तो क्या लिखा हुआ है, थोड़ा थोड़ा सा पढ़ेंगे, ठीक है भाई। लिखा है कि giraffe is the tallest land mammal alive, its longest long legs and neck contributing to its impressive stature. Males can be up to 18 feet यानी कि 5.5 meter tall, females a little less. In the wild These beautiful creatures, ये जो प्यारी प्यारी सी हमारी क्या है, क्रिएचर्स हैं। आगे पढ़ते हैं, stretch their neck beyond those to the antelope. आप समझ पा रहे हो कि ये हमें याद नहीं रहने वाला, मैं कितना ही पढ़ लूँ इसको। सुन रहे हो, क्या हम इसे पढ़ पाएंगे? नहीं पढ़ पाएंगे। तो ऐसे पैराग्राफ को पढ़ने से अच्छा है, अपना दिमाग खराब करने से अच्छा है कि इसकी स्किमिंग की जाए। अब मैंने एक वर्ड यूज किया स्किमिंग। स्किमिंग क्या होती है भाई? स्किमिंग का मतलब होता है इस तरह से अंदर अंदर पढ़ना, यानी कि बिना आवाज के पढ़ना। सिर्फ आपने इस तरह से देख लिया, ठीक है, इस तरह से देख लिया। अब ये देखना भी अभी नहीं है, ये देखना तब है जब हमारे पास क्वेश्चन होगा, ठीक है। इस तरह के पैराग्राफ्स को बेटा आपको पढ़ना नहीं है, इनके क्वेश्चंस को पहले हम देखते हैं। This is your first question. अब आप मुझे बताओ, पूरा पैराग्राफ पढ़ने के बाद अगर मुझे ये बात याद ही नहीं रहती, कोई फायदा होता? बताओ भाई। नहीं ना। हाँ, मैं भी माथा नोच रही हूँ, मुझे भी लग रहा है कि ये इतना बड़ा पैराग्राफ पढ़ाना चाहिए इनको। भाई मैं नहीं पढ़ाऊंगी और मैं आपको पागल बिल्कुल नहीं बनाऊंगी, मैं आपको शॉर्ट ट्रिक सिखाऊंगी किस तरह से हम 100% सही आंसर कर पा रहे होते हैं। चलिए, लिखा है भाई जिराफी, आप इसे जिराफ भी पढ़ सकते हो, हिंदी में जिराफ, इंग्लिश में जिराफी। तो जिराफीज फीडिंग is faster, उनका क्या है फीडिंग, यानी कि खाना क्या है, खाना फीड करना, खाने की जो स्पीड है वो फास्टर है। When it feeds with its neck, जब वो अपने गले से खा रहे होते हैं, समझ पा रहे हो, तो वो उनकी फास्टर क्या है, स्पीड ज़्यादा है, ठीक है। आपको बताना है कि यहाँ पर क्या होने वाला है, आपको बताना है कि यहाँ पर क्या होने वाला है। अपने नेक को वो कैसा करके रखे, स्ट्रेट करके रखे, इलांगेट लंबा करके रखे, इंटैंगल मोड़ के रखे, या फिर झुका के रखे। तो उसकी खाने की स्पीड कब बढ़ती है, हमें ये बताना है। आइए फिर देखते हैं क्या ढूंढेंगे। अब हमें यहाँ पर वर्ड्स, अपने कुछ वर्ड सिलेक्ट कर लेने हैं। तो हम क्या कर लेते हैं, यहाँ पर फास्टर वर्ड को चूज कर लेते हैं, ठीक है बेटा। मैं बहुत ईजी वर्ड बताऊंगी क्योंकि आपको फीडिंग वर्ड भी मिल जाएगा, आपको नेक भी मिल जाएगा, लेकिन आपको फास्टर नहीं मिलेगा। तो चलिए फिर पैराग्राफ में फास्टर ढूंढने की कोशिश करेंगे। ये रहा आपका पैराग्राफ, लग जाओ काम पे। इसी को स्किमिंग कहते हैं। हर सेंटेंस को सिर्फ नज़र से पढ़ना है और उसमें फास्टर ढूंढना है। क्या फर्स्ट सेंटेंस में फास्टर है? नहीं है। सेकंड सेंटेंस में फास्टर है? नहीं है। इसको स्किमिंग कहते हैं, हम पढ़ नहीं रहे, हम सिर्फ फास्टर ढूंढ रहे हैं। थर्ड में फास्टर है? नहीं है। फोर्थ में फास्टर है? नहीं है। फिफ्थ में फास्टर है बेटा? नहीं है। आगे देखेंगे, सिक्स्थ में फास्टर है? नहीं है। सेवेंथ में फास्टर है? नहीं है। एट्थ में फास्टर है? नहीं है। नाइन्थ में फास्टर है? नहीं है। भाई कहीं फास्टर है कि नहीं है? कभी ऐसा हो कि मैं फास्टर छोड़ के कुछ और ढूंढना पड़ जाए। चलिए, अगले में फास्टर नहीं है, अगले में फास्टर नहीं है, अगले में लॉन्गर है, फास्टर नहीं है। अगले में देखेंगे, अगले में फास्टर नहीं है। नेक्स्ट देखेंगे, ओके, नेक्स्ट में फास्टर नहीं है। आगे देखेंगे, अगला भाई फास्टर नहीं है। तो मुझे तो कोई फास्टर दिखाई नहीं दिया।
ओके, क्या आपको कहीं पर फास्टर दिखा? नहीं दिखा। तो चलिए फिर अगला पैराग्राफ भी देख लेते हैं, अगला पैराग्राफ भी देख लेते हैं। चलिए, इधर फास्टर है बेटा? नहीं है। इधर फास्टर है क्या? मैं आपके साथ ही इसको सॉल्व कर रही हूँ, मैं इससे पहले इसको सॉल्व नहीं करके लेकर आई हूँ। आज जो आंसर आएगा वो दोनों का सेम ही आना चाहिए बस। फास्टर है क्या? नहीं है। फास्टर है क्या? नहीं है। लेकिन यहाँ पर मुझे फास्टर दिख गया है, यहाँ पर मुझे फास्टर दिख गया है विद their necks bent, मुझे यहाँ पर बेंट भी दिख गया है। क्या आपको मिला आंसर? क्या आपको मिला आंसर? अब आप मुझे बताओ, क्या यहाँ पर मुझे बेंट वर्ड दिखाई दिया? दिया। यही आपके क्वेश्चन का आंसर है, ऑप्शन डी। क्या है बेटा आंसर? ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। कुछ नहीं किया हमने, पढ़ा ही नहीं, लेकिन हमने आंसर ढूंढ लिया। <laughs> इसे कहते हैं सही तरीका। बड़े से पैराग्राफ का छोटा सा क्वेश्चन, छोटा सा आंसर। हमें सिर्फ स्किमिंग करनी आनी चाहिए, यानी कि हम नजर भर के पैराग्राफ की सेंटेंस को देखेंगे, लेकिन सिर्फ एक वर्ड ढूंढने के लिए। अगला क्वेश्चन दिखाऊं? तैयार है? जल्दी से बताएंगे क्या हम तैयार हैं अगले क्वेश्चन के लिए? Are you all ready to attempt the next question? तो this is your next question, let's try doing the same. चलिए, ओके, क्या लिखा है? How does a giraffe knock its opponent, वो एक को टक्कर कैसे मारता है ना, नॉक ऑफ करता है, knock its opponent off, knock off का मतलब वो टक्कर मार के घेर देता है, बैलेंस और अनकॉन्शियस। तो can we find unconscious in the paragraph? मैंने सिलेक्ट किया है अनकॉन्शियस, क्या हम अनकॉन्शियस ढूंढ लेंगे? तो चलिए फिर ढूंढ लेते हैं, आइए ढूंढते हैं अनकॉन्शियस। ओके, देखो अब पता नहीं तुम्हारी नजर उतनी तेज है या नहीं है, पर मुझे यहाँ पर पैराग्राफ स्विच करते के साथ में यहाँ पर अनकॉन्शियस दिख गया। ये होती है जबरदस्त स्किमिंग। क्या करना है? हाँ बिल्कुल आपको भी मिल गया होगा। अगर आपकी नजर भी किरण मैडम की नजर की तरह एकदम तेज तर्रार स्किम करने वाली है, ऐसे अटैक करने वाली है, तो बट ऑब्वियस है कि आपको मिल जाएगा। चलिए भाई, the top और the back of the well armoured skull is used as a club to strike the neck, chest, ribs or legs of the opponent with a force capable of knocking a competitor off balance or unconscious. Same sentence है। आप चलिए ढूंढते हैं इसमें पूछा क्या गया था। How does pulling the legs, using its head as a club and hitting the opponent, यही तो पूछा गया, यही तो लिखा था। चलिए देखते हैं कि वो उसमें क्या करता है, हिट करता है। क्या लिखा है? The top and back of the well enamelled skull is used as a club. Skull मतलब खोपड़ी, खोपड़ी को वो क्या करता है एज अ क्लब, यानी कि यूज बहुत ही जोर से मारता है। To strike the neck as a club, skull is used as a club, यानी कि अपने सर की बात कर रहा है, और सर मतलब कि यहाँ पर बात हो रही है हेड की, एज अ क्लब उसे यूज करता है, हिट करता है, भाई सामने वाले बंदे को गिरा देता है। ऐसा ही है? बताएंगे भाई। क्या वो बाइट करता है, क्या काट लेता है? नहीं। क्या मोड़ तरोड़ करता है? नहीं। क्या लेग्स को पुल करता है? नहीं। अगर हम बाकी ऑप्शंस को देखें तो भी हमें पता लग रहा है कि सही आंसर बेटा इसका क्या होने वाला है, बी ऑप्शन होने वाला है। अगर समझ में आ रहा है तो साथ साथ तुझ मुझे थम्स अप दिख जाना चाहिए कि हाँ मैम हमें समझ में आ रहा है। बिना पैराग्राफ को पढ़े हम करने वाले हैं इजी इजी टाइप्स के क्वेश्चंस, ठीक है। चलिए आगे चलेंगे, अगला क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। According to the passage, necking is the, can we find necking? Directly necking word पूछा है। चलिए भाई नेकिंग फाइंड कर लेते हैं फटाफट से। ओके, पहले इसी वाले पैराग्राफ को देख लें फिर उसको पढ़ लेंगे। चलिए इस वाले पैराग्राफ को पढ़ते हैं पहले। क्या नेकिंग लिखा है, आइए देखते हैं। क्या फर्स्ट में नेकिंग है? नहीं है। इधर necking, no, necking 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 necking. बताएंगे भाई क्या आपको नेकिंग दिखा अभी तक? मुझे तो नहीं दिखा। और देखते जाए, नेकिंग यहाँ पर भी नहीं है, यहाँ पर भी नहीं है, इसमें भी नहीं है, इसमें भी नहीं है, इसमें भी नहीं है और इसमें भी नहीं है। तो मुझे लगता है कि मुझे पैराग्राफ चेंज कर लेना चाहिए। सेकंड में था, बहुत बढ़िया, क्या बात है। अगर आपको दिख गया था, देखिए बहुत क्लियरली दिख रहा था। अगर हम थोड़ा सा भी ध्यान लगाए पैराग्राफ को देखें तो नेकिंग बहुत ही पास था, जहां तो हमने मार्क भी कर रखा था नेकिंग। चलिए पढ़ ले फिर। What's more, giraffes feed most often and faster with their necks bent. Male giraffes often fight for access to females. Generally वो अपनी महिलाओं के लिए लड़ रहे होते हैं। Ritual, वहां की प्रथा है, रेफर टू एज हैकिंग। किसके लिए लड़ रहे हैं भाई? अपनी महिलाओं के लिए लड़ रहे हैं। The rival stand flank to flank, आमने सामने खड़े हो जाते हैं। स्टार्ट टू वैक, वैक का मतलब क्या होता है भाई? हिट करना, किसी को जोर से टक्कर मारना। ईच अदर क्या करते हैं? विद their head, एक दूसरे को टक्कर मारते हैं और जिसके टक्कर लग के जो बेहोश वो खो जाएगा और जो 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 जीत जाएगा उसको महिला मिल जाएगी। इस तरह से चल रहा है कुछ। आइए देखते हैं यहाँ पर हमें कौन सा ऑप्शन चूज करना है। Repeating stretching to the of the neck, elongation of the giraffe's neck, breeding by the largest males, या फिर भाई वो क्या कर रहे हैं, fight to woo the females. क्या करेंगे आगे जाके? वू करेंगे। वू का मतलब वो करेंगे, इसका मतलब शादी करेंगे आगे भाई जिसके साथ में भी है ना। उसके लिए क्या करते हैं भाई, उनको जीतने के लिए वो क्या करते हैं, लड़ रहे होते हैं। बताएंगे भाई ये हमें समझ में आया या फिर नहीं आया। <laughs> बहुत ही आसान था ये तो। चलिए फिर अगला देखेंगे, ये तो बहुत ही आसान था, ये डिफिकल्ट होता है, ये मैंने कल इसलिए आपको कराए थे। <laughs> महिला मित्र के लिए लड़ना तो पड़ता है। Which statement is true according to the passage? Which statement is not true? Not true, सही सच्ची नहीं है। चलिए अच्छा, तो अब ये पढ़ना पड़ेगा फिर हमें, है ना, ये तो पढ़ना पड़ेगा। लिखा है a giraffe's hind legs, hind leg का मतलब होता है पीछे के पैर लंबे होते हैं आगे के पैरों से, and help it to bend. अगर पीछे के पैर बड़े होंगे और आगे के छोटे होंगे कैसे मुड़ेंगे भाई, आप मुझे बताओ। ये तो मुझे लग रहा है पहले वाले ही गलत होना चाहिए। आइए देख लेते हैं एक बारी, हमें इसमें क्या ढूंढना है, हर एक सेंटेंस के लिए ढूंढना पड़ेगा ना अब तो हमें, तो हम ढूंढ लेते हैं क्या, हिंड लेग्स ढूंढ लेते हैं। चलिए सेंटेंस ढूंढेंगे वो वाला जिसमें हिंड लेग्स लिखा हो। चलिए देखते हैं। <clears throat> फोर लेग्स दिख गया मुझे और हिंड लेग्स भी दिख गया। दिख गया आपको भाई? ऐसे ही ढूंढना है, ठीक है। आपकी नजर ना एकदम जोहरी वाली होनी चाहिए कि हीरे की पहचान तो जोहरी को होती है, सुनार को थोड़ी होती है। तो आपको जोहरी बनना है। मिला कि नहीं मिला? ये रहा। चलिए पढ़ लेते हैं।
Ji. From this habit long maintained in all its race, it has resulted that the animals forelegs have become longer. आगे के पैर लंबे होते हैं पीछे के पैरों से। तो पहला ही जो सेंटेंस है वही गलत है, आगे पढ़ने की जरूरत ही नहीं पड़ी, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा, यही गलत है, उल्टा लिखा हुआ है, हिंड लेग्स पीछे के पैर और फोर लेग्स आगे के पैर। समझ में आया? Fore legs are longer than the hind legs. Okay, now you all have to just match the following, match the meanings. चलिए भाई, match the words with their meanings. आपको क्या करना है, शब्दों को उनकी मीनिंग से मिलाना है। एक भी शब्द आपको पता होगा तो ये बन जाएगा आपसे। Forage, stretch, rack, hit, search, draw out. Stretch मतलब ड्रॉ आउट कह सकते हैं, स्ट्रेच यानी खींच रहे हैं बात को, और ड्रॉ का मतलब भी खींचना होता है। तो बी और 3 सेम होना चाहिए, B3 B3 B2 B1। छोड़ दूं, चलिए आगे पढ़ेंगे। वैक अभी बताया था, वैक का मतलब क्या होता है, सर को सर से भिड़ाना, है ना, इस तरह से हिट करना। तो C1 का लिखा है, यहां लिखा है, इसलिए सही आंसर ये हो जाएगा। Option A is the correct answer to the given question. Question number was 5। बताएंगे भाई 5 में से कितने स्कोर किया आपने, बताएंगे सभी 5 में से कितना स्कोर किया। मैंने आपको ईजीएस्ट वे बता दिया है and this is kind of one of the most difficult questions जो अब तक हमारे एग्जाम से पूछे गए हैं। बड़े से पैराग्राफ में ऐसे ही होता है, डिफिकल्ट सा लगता है समझना, लेकिन आप समझ पाएंगे। मैम हम कैसे जानेंगे कि ये वर्ड खोजना है? यही तो आपकी कला है, यही कला डेवलप करनी है, ठीक है भाई, यही कला डेवलप करनी है कि हमें सही वर्ड चुनना है। देखिए भाई अगला क्वेश्चन ये है आपका, फिर से पैराग्राफ 2 पेजेस में, पैराग्राफ का सेक्शन 1 एंड पैराग्राफ का सेक्शन 2। अगर आपको लगता है ये स्टोरी है आप समझ पाओगे तो स्टोरी पढ़कर तो हम समझ जाते हैं, याद रहती है, पढ़ लेते हैं। मुझे तो ये पढ़ भी नहीं हो रहा। चलिए, Chanhudaro was a tiny settlement less than 7 hectares as compared to Mohenjo-daro 125 hectares, almost exclusively devoted to craft production including bead production, shell cutting, metal working, shield making and weight making. All you can see is कि इतना सारा तो मुझे याद नहीं रहेगा भाई, मेरी मेमोरी इतनी शार्प नहीं है, मैं वोकैबुलरी याद रख सकती हूँ, सेंटेंसेस याद नहीं रख सकती। यस, चलेंगे फिर आगे। अच्छा, एक बच्चे का कुछ कहना है कि मैम आपने वोकैबुलरी बहुत अच्छी करवाई थी तो मैं अब वो कर रहा हूँ, अब वोकैबुलरी बंद कर दिया क्या? नहीं भाई, पहले सुबह 9 बजे होती थी, अब वोकैबुलरी सुबह 8:30 बजे होती है, आधा घंटा पहले होती है, ठीक है। अभी भी वोकैबुलरी बल्कि मैंने दोबारा शुरू करी है, जिन्होंने भी बीच में छोड़ दी थी अब वो दोबारा से शुरू कर सकते हैं। अब मैं लेटर ए से पढ़ा रही हूँ सारी की सारी वोकैबुलरी, चाहे वो आपका सिनोनिम एंटोनिम्स हो, चाहे वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन हो, चाहे ईडियम्स हो, हर एक चीज़ शुरू से पढ़ा रही हूँ, ठीक है। चाहे मुझे 3 महीने 4 महीने लग जाए, वो आपकी शुरू से ही चलेगी और अंत तक चलेगी।
Okay, which of these stones is very soft and easy to mould? क्या मैं वेरी सॉफ्ट ढूंढ सकती हूँ? है भाई हिमांशु, आप पूछ रहे थे मैम कैसे पहचानेंगे, क्या ढूंढना है, क्या वेरी सॉफ्ट नहीं ढूंढ सकते? भाई डिफिकल्ट वर्ड मत चुनना, वो बार बार लिखा होगा पैराग्राफ में, क्योंकि उसके बारे में तो वहां पर डिस्कशन हो रहा होगा। हमें ढूंढना है ईजी। क्या हम वेरी सॉफ्ट ढूंढ लेंगे? ढूंढ लेंगे तो फिर ढूंढो, चलो आ जाओ। क्या करना है, एक नजर मारनी है, क्या सॉफ्ट दिखा? नहीं। एक नजर मारी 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 सॉफ्ट दिखा? नहीं। सॉफ्ट नहीं है, सॉफ्ट नहीं है, सॉफ्ट नहीं है, सॉफ्ट नहीं है, सॉफ्ट नहीं है। भाई तुम्हें दिख रहा है क्या कहीं पे सॉफ्ट? जल्दी से बता देंगे, मुझे दिख गया अभी करते करते, मुझे वेरी सॉफ्ट दिख गया। और यहाँ पर एक वर्ड लिखा हुआ है steatite, a very soft stone was easily worked, है ना, sorry, making beads different according to the material, ठीक है सही पढ़ा था, was easily worked. Okay, some beads were moulded out of a paste made with steatite powder, ठीक है भाई यही होना चाहिए हमारा आंसर। बताओ भाई क्या मैंने इसमें आपको मेहनत करवाई? कोई मेहनत नहीं लग रही है। जो लोग कहते हैं ना सबसे डिफिकल्ट होता है, टाइम टेकिंग होता है, आप मुझे बताओ कितना टाइम ले लिया मैंने आपका? आधे मिनट के अंदर आप क्वेश्चन कर पा रहे हो, ठीक है। इसमें कोई ग्रामर भी नहीं लगानी पड़ रही, कुछ याद भी नहीं रखना आपको, क्वेश्चन भी आपके पास है, आंसर भी आपके पास। ये सबसे ज्यादा ईजी होता है, ठीक है। पैराग्राफ पढ़ना थोड़ा सा डिफिकल्ट है। चलिए फिर अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला question ji, according to the text जो लिखा हुआ है, which of these crafts are not practice in Chanhudaro. Chanhudaro में कौन सी प्रैक्टिस नहीं हो रही थी? ये मैंने अभी अभी पढ़ा था इनमें से, चलो एक बार फिर भी पढ़ लेते हैं। वेट सील मेटल पेपर, आइए ढूंढ लेते हैं। Wet seal metal paper, wet seal metal paper, wet seal metal, wet seal metal यानी कि पेपर नहीं है। क्या पूछा था, कौन सा नहीं? बस नजर का खेल है। सही कहा ज्योति भाई, सही कहा है ना, मिल गए ना क्या भाई, पेपर नहीं है तो पेपर नहीं है, तो फिर आंसर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा। बताओ भाई, इससे आसान कोई नहीं होता भाई, इससे आसान कोई क्वेश्चन ही नहीं होता। मेरा मानना है रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, तुम वेट कर रहे थे कभी से, इसके लिए मैं तुम्हारी हैबिट डलवाई है। 12-15 दिन मैंने रात के 9:30 बजे तक पढ़ा है, ऑफिस से घर जाने में दिक्कत होती थी मुझे। समझ पा रहे हैं कि नहीं? किस लिए? सिर्फ इसीलिए कि आपको सिर्फ ये जो डर है ये खुल जाए आपका। है कुछ भी नहीं, एकदम खिचड़ी जैसा क्वेश्चन है, ठीक है, एकदम खिचड़ी जैसा क्वेश्चन है, कुछ भी नहीं है इनके अंदर, कुछ भी नहीं। चलिए अगला question, shell objects were mostly made at Nageshwar and Balakot. आप मुझे बताओ क्या हम नागेश्वर या बालाकोट ढूंढ सकते हैं? आराम से ढूंढ सकते हैं, because लिखा है मतलब आगे वाली बातें बतानी है। बालाकोट को ढूंढ लेते हैं। बाला बाला ओ बाला, कहाँ लिखा है बाला? इधर तो नहीं था मुझे लगता है, ऐसा कुछ अभी तक हमने डिस्कस नहीं किया था। बालाकोट आप ढूंढ पा रहे हो बिना मैं आपको बताऊं कि ये सेंटेंस में नहीं है, ये सेंटेंस में नहीं है?
यस, जल्दी से बताएंगे क्या बालाकोट मिला आपको इस वाले पेज पर, या फिर मैं वापस से वही वाले पेज, मुझे मिल गया है नागेश्वर एंड बालाकोट। आपको तो स्क्रीन सामने से दिख रही है, सुन रहे हो, आपको तो सामने से दिख रही है, मैं साइड से देख रही हूँ फिर भी मुझे मिल रहा है। तो आपको सामने से देखोगे तो आपको मुझसे ज़्यादा स्पीड में ढूंढना है। मिल गया। चलिए, both settlements are near the coast. These were specialized center for making shell objects including bangles, क्या लिखा है, ladles and inlay which were taken to other settlements. Similarly, it is likely that finished products such as beads from Chanhudaro and Lothal were taken to the large urban areas, urban centers such as Mohenjo-daro and Harappa. Okay, पूछा क्या था इसने, हमने तो क्वेश्चन पढ़ा ही नहीं। शेल ऑब्जेक्ट्स मोस्टली बनाए जाते हैं यहाँ पर, क्यों? क्योंकि ये क्या है, स्पेशलाइज है। Drills were found here, shells were readily available as a coastal area, यही लिखा हुआ था, है ना। आगे देखेंगे, shells were transported from here, from Lothal, from Lothal to Lothal, from Lothal. अच्छा, यहाँ पर फिनिश प्रोडक्ट्स जो होते हैं वो लोथल में लाए जाते हैं, ठीक है। The women love to wear bangles from made from of shells, ये तो होगा नहीं, एक ही ऑप्शन बन रहा है कि शेल्स यहाँ पर रेडिली अवेलेबल होते हैं कोस्टल एरियाज में, है ना। देखो क्यों ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि क्या लिखा था यहाँ पर, यहाँ लिखा था कि these were specialized centers for making shell objects including bangles, ladles and, है ना, which were taken to the other। कि यहाँ पर क्या है कि आपको फिनिश प्रोडक्ट्स भी मिल जाते हैं। और देखिए यहाँ पर भी लिखा हुआ है specialized drills have been found at Chanhudaro, Lothal and more recently at Dholavira. अच्छा, इसको छोड़ देते हैं। सिर्फ यहाँ पर आप देख पाते हो नियर the coast लिखा हुआ है, both settlements are near the coast, ये स्पेशलाइज्ड सेंटर है, बस और क्या चाहिए, इतनी इन्फॉर्मेशन काफी होती है। ड्रिल्स होगा नहीं, ट्रांसपोर्ट होगा नहीं, women love to wear bangles होगा नहीं। आया कि नहीं आया? हिस्ट्री का क्वेश्चन इंग्लिश में पूछ ले भाई, यही तो खासियत है कि आपसे कुछ भी पूछा जा सकता है। Which of the statements is not true? चलिए, ये तो हमने अभी अभी पढ़ा है, Harappa and Mohenjodaro were large urban centres, ये तो सही है, ये तो सच बात है। Chanhudaro was exclusively devoted to craft production, ये बात भी थोड़ी सही लग रही है, है ना। इसमें तो बिगिनिंग में ही लिखा हुआ था कि ये पूरी तरह से क्या होते हैं, डिवोटेड होते हैं क्राफ्ट प्रोडक्शन में। ये तो exclusively devoted to craft production, ये भी सही लिखा हुआ है। ओके, आगे बढ़ते हैं। इस वाले में ना जो आपसे पूछा जाता है which is true which is not true, इसमें आपको हर सेंटेंस को ढूंढना है। आगे क्या लिखा है, carnelian is the beautiful bluish stone, can we find carnelian? चलिए फिर कार्नेलियन को ढूंढ लेते हैं जरा। कार्नेलियन यहाँ पर ढूंढते हैं, ये देखिए लाइक कार्नेलियन, Of a beautiful red colour. भाई देखिए ये छुप गया यहाँ पर रेड कलर, और उधर क्या लिखा था? उधर लिखा था ब्लूइश कलर। क्या लिखा था बेटा? यहाँ लिखा था ब्लूइश कलर। क्या ब्लूइश कलर है? रेड कलर है, इसी में एरर है। सही आंसर क्या हो जाएगा? बी, क्योंकि इसमें क्या लिखा हुआ है पैराग्राफ में कि ये रेड कलर का होता है, ना कि ब्लू कलर का। लाल ब्लू का चक्कर बाबू भैया, ठीक है, समझ गए कि नहीं? ठीक है, चलेंगे फिर आगे। बहुत आसान है, देख रहे हो अभी आधे घंटे में ही मैं आपको दो पैराग्राफ साथ साथ में जिसमें मैं डिस्कशन कर रही हूँ सॉल्व करवा चुकी हूँ, और 10 मिनट के अंदर तो आपको ये 10 क्वेश्चंस इससे कम में ही कर लेने हैं। चलिए आगे देखेंगे। Which of the final process in the production of beads, final process in the production क्या है? ग्राइंडिंग, पॉलिशिंग, ड्रिलिंग या चिपिंग? भाई आप ही बता दो, बिना पढ़े ही पता लग जाएगा ये तो। Final process in the production of beads अगर आप चाहते हैं ढूंढना तो भाई फाइनल प्रोडक्शन पूछ रहा है, यहाँ तक तो हम पढ़ ही चुके हैं। देखिए यहाँ पर इससे पहले लिखा हुआ है, क्या लिखा है? Grinding, polishing, finally drilling completed the process. भाई लास्ट में क्या लिखा जाता है? ड्रिल किया जाता है। अच्छा आगे देख लेते हैं एक बारी, पर चौथा भी तो ऑप्शन था। फाइनल फॉर्म क्या है भाई? फाइनल फॉर्म है चिप करना। Noodles were chipped into the rough shape and then finally flaked into the final form. Final form क्या होगा फिर मुझे बताएंगे? फाइनली ड्रिलिंग कंप्लीटेड, बताएंगे एक बार, क्या ड्रिलिंग ऑप्शन में है? ड्रिलिंग ऑप्शन में है, तो हम किस ऑप्शन के साथ जाएंगे? हम जाएंगे इस ऑप्शन के साथ। क्या हो जाएगा? ड्रिलिंग, उसमें लिखा हुआ है फाइनली ड्रिलिंग होती है, तो करेक्ट आंसर भाई ड्रिलिंग हो जाएगा। जी बताएंगे जरा, क्या 5 में से 5 कर पाए आप? अच्छा सिर्फ 5 क्वेश्चन नहीं है, मुझे लगता है इसमें आगे भी क्वेश्चन है। नहीं 5 ही थे। बताएंगे भाई 5 में से 5 हो गए क्या? ये 5 में से 5 हुए या फिर नहीं? लास्ट में मैम सारे रूल्स, कोई रूल्स नहीं है भाई, सिर्फ फीलिंग्स हैं। ठीक है, सिर्फ फीलिंग्स है, इसमें कोई रूल नहीं होते, दिमाग लगाना है आपको, सिर्फ थोड़ा सा कॉन्सेंट्रेटेड होना सीखना होगा, थोड़ा मेडिटेशन करना सीखना, ठीक है। तो चलो फिर अगला पैराग्राफ देखिए। अगला जो पैराग्राफ है बच्चों, ये हमारा स्कूल का पैराग्राफ है, ठीक है, स्कूल वाला पैराग्राफ है, सुलेखा भोली, तो ये हम पढ़ सकते हैं, इसे हम समझ भी सकते हैं, तो इसे पढ़ लेते हैं, ठीक है। इसे मैं साथ साथ हिंदी बताती जाऊंगी, सुनते जाएंगे। हर नेम वाज सुलेखा, उसका नाम सुलेखा था। But since her childhood everyone had been calling her Bholi as simpleton, क्योंकि वो बहुत ही सिंपल सी लड़की थी, इसलिए हर इंसान उसे भोली के नाम से बुलाता था। She was the fourth daughter of Ramlal, Ramlal की वो चौथी बेटी थी। When she was 10 months old, जब वो सिर्फ 10 महीने की थी, she had fallen off the cot, है ना, क्या लिखा है, फॉलन ऑफ the cot, वो चारपाई से, खटिया से गिर गई थी। कॉट का मतलब होता है खाट। चलिए, ऑन हर हेड, और सर पे उसके चोट लगी थी। Perhaps it had damage some part of her brain, और शायद इसीलिए उसके दिमाग में चोट जो लगी उसकी वजह से कुछ ब्रेन का पार्ट जो है, भेजे का पार्ट उसका कुछ क्या हो गया था, डैमेज हो गया था। That was why she remained a backward child, इसीलिए उसे बैकवर्ड यानी कि मेंटली ब्रोकन कह सकते हैं, मेंटली डिच्ड कह सकते हैं, मेंटली बैकवर्ड कह सकते हैं। ओके चलते हैं। And came to be known as Bholi, और इसीलिए उसे भोली कहा जाता था क्योंकि भाई वो थोड़ी सी मेंटली वीक थी। ओके, भोली the simpleton, ये इस नाम से उसे बुलाया जाता था। ओके, पढ़ेंगे। एट बर्थ, जन्म के समय पर, the child was very fair and pretty, बहुत गोरी चिट्टी प्यारी सी हुई थी। But when she was 2 years old, लेकिन वो जब 2 साल की थी, she had an attack of small pox, उसको क्या हो गया था भाई, माता निकल आई थी। Only the eyes were saved, सिर्फ आंखें ही बची थी, but the entire body was permanently disfigured by deep black pock marks, लेकिन पूरी की पूरी बॉडी कैसी हो गई थी, परमानेंटली डिसफिगर हो गई थी, यानी कि है ना इवन टोन नहीं रही थी, क्योंकि सभी जगह पर काले काले से चकत्ते पड़ गए थे। लिटिल सुलेखा, प्यारी छोटी सी सुलेखा, could not speak, बोल ही नहीं पाई थी, टिल she was 5, जब तक वो 5 साल, मतलब इसके साथ दुनिया की सारी गड़बड़ हुई है, गिर जाती है, स्मॉल पॉक्स हो जाते हैं, सब कुछ इसके साथ हो रहा है। 5 साल तक बोली नहीं थी। As she was a slow learner, क्योंकि वो धीरे धीरे सीखने वाली एक स्टूडेंट थी। When at last she learn to speak, लेकिन एक बार जब उसने बोलना शुरू किया, she stammered, तो वो क्या करती थी, तुतलाती हकलाती थी। चलिए, the other children often made fun of her, काफी सारे बच्चे ऐसे थे जो उसका मजाक बनाते थे, एंड मिमिक्ड हर, उसकी नकल उतारते थे। एज अ रिजल्ट, जिसकी वजह से she talked very little, वो बहुत कम बोलती थी। रामलाल हैड 7 चिल्ड्रन, इनके 7 बच्चे थे, है ना, 3 इनके बेटे थे, 4 इनकी बेटियां थी। इन्होंने तो संडे मंडे नाम रखना चाहिए था, क्यों इसका पता नहीं रामलाल ने अपने बच्चों का नाम कुछ और रखा है। And the youngest of them was Bholi, और सबसे छोटी थी Bholi. It was a prosperous farmers household, ठीक है भाई, वो समृद्ध फार्मर की फैमिली थी, है ना, यानी कि देखा जाए तो फैमिली में कोई खाने पीने की कमी नहीं थी, फार्मर वाली चीज से। And there was plenty to eat and drink, खाने पीने की कोई कमी थी नहीं, प्लेंटी यानी कि भरपूर चीजें थी। All the children except Bholi, Bholi को छोड़कर बाकी सारे बच्चे जो थे वो बहुत हेल्दी थे एंड स्ट्रॉन्ग भी थे। The sons had been sent to the city to study in schools, बेटों को भेज दिया गया था स्कूल में भेजने के लिए ना, पढ़ने के लिए सिटी में, एंड लेटर इन कॉलेज, और बाद में उन्हें कॉलेज में भी भेजा गया। Of the daughters Radha the eldest had already been married, सबसे बड़ी जो थी राधा थी, और राधा की शादी हो चुकी थी। The second daughter Mangla's marriage had also been settled, उसकी भी मैरिज जो है पक्की हो चुकी थी। And when there was done, है ना, when that was done, और जब इसकी शादी हो गई, Ramlal would think of the third Champa. क्या बात है, मंगला की शादी हो गई, राधा की शादी हो गई, अब बारी है चंपा की। They were good looking, ठीक है, वो सभी सुंदर थी, हेल्दी गर्ल्स, यानी कि मेरी तरह एकदम हट्टी कट्टी थी। चलेंगे आगे। It was not difficult to find bridegrooms, उनके लिए दूल्हा ढूंढना आसान था, है ना, बहुत डिफिकल्ट नहीं था for them. But Ramlal was worried about Bholi, Ramlal जो है परेशान रहते थे बेचारी भोली के लिए। चलेंगे आगे भाई, मजा आ रहा है इसको पढ़ने में।
<laughs> चलिए, she had neither good looks, ना तो उसके पास अच्छे लुक्स थे, नॉर इंटेलिजेंट, ना ही वो इंटेलिजेंट था, है ना, इंटेलिजेंस था उसके अंदर। फ्रॉम हर वेरी चाइल्डहुड, जब वो छोटी बच्ची हुआ करती थी, Bholi was neglected at home, उस पर ज़्यादा ध्यान भी नहीं दिया जाता था, है ना। She was 7 years old, जब वो 7 साल की थी, जब मंगला की शादी में हमारी भोली सिर्फ 7 साल की थी। The same year a primary school for girls were open, और सेम टाइम पर उनके गांव में, इन their village, उनके गांव में प्राइमरी स्कूल ओपन हुआ था। तहसीलदार साहब came to perform its opening ceremony, तहसीलदार जी ने उनकी ओपनिंग करी है, इनॉग्रेशन किया है। He said to Ramlal, Ramlal से उन्होंने कहा, सुनो रामलाल, मुझे तो वो गब्बर और रामलाल याद आ रहा है। चलिए, एज अ रेवेन्यू ऑफिसर, क्योंकि रेवेन्यू ऑफिसर हो तुम, you are the representative of the government in the village, कि तुम ही तो सब कुछ देखते हो गाँव में, and you must set an example, आपको एग्जाम्पल सेट करना चाहिए विलेजर्स के लिए। एंड आगे लिखा है, you must send your daughters, तुम्हें अपनी बेटियों को भेजना चाहिए स्कूल में। That night, उस रात, when Ramlal consulted his wife, अपनी वाइफ से उसने गपशप की, है ना भाई, अब बताओ भाई क्या करें। She cried, वो रोने लगी, are you crazy, तुम पागल हो गए हो। If girls go to school, अगर बेटियां स्कूल जाएंगी, लड़कियां स्कूल जाएंगी, who will marry them, उनसे शादी कौन करेगा। बट लेकिन Ramlal had not the courage to disobey the tehsildar, उसकी हिम्मत नहीं थी कि वो तहसीलदार की बात को की अवज्ञा करे। एट लास्ट, और आखिर में, at last wife said, wife ने कहा, I will tell you, मैं तुम्हें बता देती हूँ, है ना, I will tell you what to do, कि तुम्हें क्या करना है। Send Bholi to school, school भेज दो भोली को। As it is there is little chance of getting, क्योंकि उसका भाई भोली को स्कूल भेज सकते हैं, क्योंकि भाई बाकी बच्चों को नहीं भेजेंगे, क्योंकि उनके तो वो सुंदर हैं, प्यारी हैं, उनकी शादी नहीं होगी। भोली को भेज देते हैं क्योंकि उसको शादी वादी का कुछ पता भी नहीं लग रहा है। विद हर अगली फेस, कौन उससे शादी करेगा। लैक ऑफ सेंस, उसमें दिमाग बुद्धि है नहीं। Let the teachers at school worry about her, कि अब उसको हम क्या कर देते हैं, पीछा छुड़वा रही है एक तरह से, कि छोड़ देते हैं, टीचर्स देख लेंगे उसका। पढ़ लिया हमने भाई, ये देखो, ये थी मेरी कहानी, ठीक है, ये थी मेरी कहानी। मम्मी देख रही होंगी क्लास को, हम कहेंगे अभी रुक जाओ तो मैं बताती हूँ। आ जाइए भाई, क्वेश्चन नंबर 1। भाई पूरा पैराग्राफ मैंने अच्छे से पढ़ा है, मैं दोबारा से नहीं बताऊंगी तुम्हें एक भी सेंटेंस, आप सारे के सारे क्वेश्चंस के आंसर्स खुद से करोगे। So which of these statements is not true about Bholi? She was healthy and strong. No, बिल्कुल भी हेल्दी स्ट्रांग नहीं थी वो, नहीं थी, यही सही होना चाहिए, not true. She was 7 when her elder sisters got married, ठीक है भाई। She was neglected by her family, सही है। She was a simpleton, बेचारी भोली थी ना, प्यारी सी थी। तो सही आंसर बच्चों क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर 1। क्या हो जाएगा इसका answer? Option number 1 is the correct answer for the question number 1। Okay, the word disfigured suggested the Bholi looks were, उसके लुक्स कैसे थे? प्रिजर्व थे, है ना, प्यारे थे, इम्पेयर्ड थे, बेकार हो गए थे, डेल डॉल खराब हो गई थी, इम्प्रूव्ड, इनहेंस नहीं, क्या हो जाएगा? इम्पेयर्ड। इम्पेयर्ड का मतलब होता है अलग अलग थलग, खराब हो जाने वाले, इम्पेयर्ड थे, ठीक है। चलिए, हाँ मैं, अरे दिमाग की भोली नहीं है, मैं तो बहुत चालाक हूँ। <laughs> चलेंगे अगला क्वेश्चन देखेंगे। What is the small pox attack to Sulekha, do to Sulekha? Small pox जब हुआ सुलेखा को तो क्या हुआ? It made her dull, उसको बदसूरत बना दिया। It damage her eyes, आंखें क्या है खराब कर दी। It made her look ugly, या फिर उसने उसकी स्पीच खराब कर दी, उसको बदसूरत बना दिया। कैसा बना दिया बेटा? बदसूरत। It made her look ugly, उसकी वजह से ही तो वो बदसूरत दिखाई देती है, है ना? ये जाते ही निशान नहीं है। एक बार को क्लास में एक बच्चा पूछ रहा था, मैम आपके फेस को क्या हुआ? भाई तुम्हें मैं कैसे बताऊं, वो भोली मैं ही हूँ जिसको है ना इतने सारे निशान थे फेस पर। आ जाओ। Bholi's mother agree to send her to school because, Bholi की माँ ने उसको स्कूल भेजना सही समझा, उसके लिए वो हामी क्यों भरी, क्यों भरी थी भाई? She wanted to educate Bholi, वो चाहती थी भोली पढ़ लिख जाए, समझदार बने। No. Bholi was neglected at school, क्योंकि उसका कोई ध्यान नहीं रखता था। नहीं। She cared for Bholi's wellbeing, वो उसका भला चाहती थी। No. She wanted to wash her hand off Bholi, वो तो उससे हाथ धुलवाना चाहती थी, यानी कि पीछा छुड़वाना चाहती थी। तो we'll be going with option number 4, option D as the correct answer the given question. बताएंगे भाई समझ में आए। चलेंगे आगे। ओके, अगला question, how was Ramlal expected to set an example for the villages? तो उसने क्या सोचा कि मैं एग्जाम्पल विलेजेस के लिए कैसे जो है सेट करूंगा? By marrying off his daughters at an early age, अपनी बेटियों की शादी जल्दी कर देता हूँ, बढ़िया एग्जाम्पल सेट हो जाएगा। नहीं। By treating Bholi as an equal, वो भोली को इक्वल समझता था, कहीं नहीं समझता था, नेग्लेक्टेड बच्चा था वो, उसका ध्यान ही नहीं रखा किसी ने। By sending his daughters to school, है ना, यही तो कहा था, यही तो कहा था कि तुम जो है, जो तहसीलदार साहब तो उन्होंने क्या कहा था कि सेट करो एग्जाम्पल, अपनी बेटियों को स्कूल भेजो। By sending his daughters to school. ठीक है भाई, क्या हो जाएगा आंसर आपका? C option. ये तो बहुत आसान था। Why was Ramlal worried about Bholi? इसमें लगता है क्वेश्चन 10 है। चलिए भाई, रामलाल भोली के लिए परेशान क्यों था? क्योंकि वो बहुत भोली थी, भोली बहुत भोली थी। It was difficult to comprehend her speech, उसकी बात ही नहीं समझ में आती थी, वो तुतला के बोलती थी, है ना, तुतल पुतल करती थी क्या? नहीं, तुतल पुतल तो नहीं करती थी। She was too old to get married, उसकी उम्र काफी बढ़ गई थी, है ना, शादी नहीं हो पा रही थी उसकी, ऐसा तो नहीं है। चलिए, बस शादी करनी नहीं है भोली को। चलिए, it would be difficult to arrange her marriage, okay, क्योंकि उसे डर लगता था कि कोई उसे शादी नहीं करेगा, इसीलिए उसकी क्या रहती थी, हमेशा टेंशन लगी रहती थी। It would be difficult to arrange her marriage.
She was not willing to get educated, उसको टेंशन नहीं थी, उसको पढ़ना नहीं था, पढ़ना तो था भाई उसे, ऐसे तो कुछ लिखा ही नहीं था हमारे पैराग्राफ में। CNS can not से वाला सेंटेंस हो जाएगा ये तो। अगला देखेंगे, Sulekha came to be called Bholi because she was healthy and strong, fair and pretty, not very intelligent, the youngest daughter. भोली क्यों कहते थे भाई? इसको चोट लगी थी, दिमाग कम था, चीज़ों को धीरे समझती थी, बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट उसके अंदर इंटेलिजेंस नहीं था, कॉन्सेंस नहीं था, सेंस उसमें नहीं थी। तो सही आंसर क्या हो जाएगा भाई? चलिए क्या हो जाएगा बेटा? सही आंसर आपका सी ऑप्शन हो जाएगा। Backward child in the passage means, backward क्यों कहा गया था उसको? क्योंकि भाई वो बाद में सुनती थी, है ना, वो ट्यूबलाइट थी। हम भी बोलते हैं ना कि तुम ट्यूबलाइट हो क्या, ट्यूबलाइट किसे कहा जाता है? उसे कहा जाता है धीरे से समझता है, यानी कि जो मेंटली कैसा है, वीक है। Belonging to an under privilege community, अच्छे भरे पूरे परिवार से थी। क्या वो वंचित परिवार से थी, डिप्राइव्ड परिवार से थी? नहीं। Belonging to a poor family? नहीं। फिजिकली चैलेंज थी? नहीं भाई, she was kind of mentally challenge. वो कैसी थी भाई? दिमाग से थोड़ी कमजोर थी, क्योंकि बचपन में उसको चोट लग गई थी और लगता है कि दिमाग का थोड़ा जो ब्रेन है वो काम करना बंद हो गया था, डैमेज हो गया था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, at what age did Sulekha damage her brain? कौन सी उम्र में सुलेखा का जो दिमाग है वो है ना उसने खराब कर लिया था गिर के? 5 years, 10 months, 7 years, 2 years। ये पढ़ सकते हैं, ढूंढना पड़ेगा भाई इसको। डैमेज हर ब्रेन पढ़ा तो था हमने। कितनी उम्र थी उसकी जब वो गिरी? When she was 10 months old she had fallen to the court, है ना, ऑफ the court. तो 7 महीने की थी। कितने की थी भाई? 7 महीने की, साल की तो थी नहीं, 7 महीने की थी। 7 महीने, 7 महीने है, सॉरी 10 महीने, 10 मंथ्स, सॉरी 10 मंथ्स की थी। कितने की थी भाई? 10 महीने की छोटी, 7 नहीं 10, 10, 10, 10 ही था ना, मैंने ही गलत पढ़ लिया क्या? ओके, यहाँ पर लिखा था 10 months, she was 10 months old, 10 महीने छोटी थी बेचारी। 10 महीने की बच्ची गिरकर अपना दिमाग खो देती है और उसके बाद उसकी लाइफ में कितने सारे चैलेंजेस आते हैं। हम तो पढ़ रहे हैं, मजाक बना रहे हैं, लेकिन सच्चाई तो यही है कि यहीं पे लड़का होता शायद इतनी प्रॉब्लम नहीं आती। चलो, who was invited to inaugurate the girls school? कौन आया था भाई? रेवेन्यू ऑफिसर, स्कूल हेडमास्टर, किसने किया था इनॉग्रेशन? इनॉग्रेशन किया था भाई, है ना, इनॉग्रेशन का काम किया था तहसीलदार जी ने, ठीक है, तहसीलदार जी ने। सिस्टर की शादी हुई तब वो 7 साल की थी, 10 साल की थी तो, है ना, 5 साल की थी तो बोलना शुरू किया था, कुछ कुछ तो हुआ था उसके साथ। तो ये थे आपके 10 क्वेश्चन, 10 में से कितने सही किए बताइएगा आप। अगला क्वेश्चन या पैराग्राफ आप सभी के सामने है, ये है अगला question. Plato is the earliest important educational thinker. ये किसी किसी फिलोसफर की बात कर रहा है, ठीक है। And education is the essential element in the Republic, his most important work on philosophy and political theory, written around 360 BC में उन्होंने लिखी थी, बिफोर क्राइस्ट लिखी थी। आगे, in it he advocates some rather extreme methods, removing children from their mother's care, raising them as wards of the state, and differentiating children suitable for the various castes, the highest receiving the most education, so that they could act as guardian of the city and care for the less able. He believed that education should be holistic, सभी को मिलनी चाहिए, including facts, skills, physical discipline, music and art. Plato believed that talent and intelligence is not distributed genetically and thus is be fine in children born to all classes, although his proposed system of selective public education for an educated minority of the population does not really। भाई इतना लंबा पैरा, समझ रहे हो? <laughs> समझ रहे हो मैम? इंटरेस्टिंग नहीं है ये, इसमें मजा नहीं आ रहा मैम, मुझे भी नहीं आ रहा है ना, मेरा सर घूमने लगा पैराग्राफ पढ़ के। तो भाई हमें पैराग्राफ नहीं पढ़ना है, हमें क्वेश्चन है ना, हमारे अंदर क्रेविंग होनी चाहिए। आपको कहना चाहिए था, हाँ शिखा ने जो कहा, क्या कहना चाहिए था, क्वेश्चन दो, क्वेश्चन दो, क्वेश्चन दो। तुम्हें ये कहना चाहिए था जब मैं पढ़ रही थी, तुम्हारा रिप्लाई होना चाहिए था मैम क्वेश्चन दे दो। चलो आ जाओ। तो ये है आपका पहला क्वेश्चन। मैं आपको बताऊँ एक बार, ये पैराग्राफ थोड़ा पढ़ने वाला ही था इसलिए मैं पढ़ रही थी। ये कुछ पैराग्राफ ऐसे होते हैं जो बिना पढ़े मानते नहीं है, ठीक है, चलिए इनको पढ़ना पड़ता है। Okay, which of these methods is not advocated in the Republic? Differentiating children based on caste, imparting similar education to all children, keeping children away from mothers, bringing up children under state guardianship. अब हमें the Republic के बारे में जाके पढ़ना तो पड़ेगा ही, ठीक है। इनमें से कौन सा मेथड नहीं है? पहला है differentiating children based on caste, imparting similar education to all children, keeping children away from mothers. ये तो हमने पढ़ा था अभी, माँ को बच्चों से दूर रहना पड़ेगा। तो आप एक काम करिए, खुद से पढ़िए। ये रहा the Republic, beginning में ही लिखा है इसलिए पढ़ना ही पड़ेगा। He advocates some rather extreme methods, कि बच्चों को रिमूव करिए, अपनी माँ से दूर करिए, raising them as wards of the state, उनको स्टेट से दूर रखिए, है ना, वार्ड्स में रखिए, यानी कि हॉस्टल्स में रखिए। Differentiating children suitable to the various caste, differentiate children suitable to the various caste and the highest receiving the most education. चलिए भाई, यही तो लिखा है, कौन सी चीज जो है वो उसमें नहीं है। उसने कहा डिफरेंशिएट करना है, डिफरेंशिएट करना है बेस्ड ऑन कास्ट, ना कि उसने एक बार भी कहा कि सबको बराबर एजुकेशन मिले। तो ये हो जाएगा आपका सही आंसर, ठीक है। इंपार्टिंग सिमिलर एजुकेशन उसने नहीं कहा, उसने कहा जितना जो हाईएस्ट होगा, जितना ज्यादा पैसा देगा उसको बढ़िया एजुकेशन मिलेगी, है ना। बच्चों को कास्ट के तौर पर बांट दो, माँ से अलग कर दो, अपब्रिंगिंग के लिए उनको कहाँ भेज दो, हॉस्टल्स में भेज दो। आ रही है बात समझ में?
हाँ बिल्कुल, अनु कुमारी जी पूछ रही है SSC MTS के लिए क्लास ले सकती हैं, CGL, CHSL, MTS, stenographer, CPO और अन्य एग्जामों के लिए, जहाँ पर भी आपके पास एग्जाम्स, जहाँ पर भी आपकी इंग्लिश है, आप ये क्लास देख सकते हो बेटा। Children who are imparted highest education would be responsible for, जिसको ज़्यादा अच्छी एजुकेशन मिलेगी, ये तो अभी पढ़ा था, क्या पढ़ा था, लिखा था the highest receiving the most education, जो हाईएस्ट होगा, सबसे ऊंचा होगा, कास्ट में सबसे ऊंचा होगा, ठीक है भाई, सबसे कास्ट में ऊंचा होगा, उनको सबसे ज़्यादा अच्छी एजुकेशन मिलेगी। सो that, ताकि they could act as guardian of the city, ताकि वो सिटी के राजा बन सके भाई, है ना, सिटी के गार्जियंस बन सके, and care for the less able, और वो क्या करेंगे, जो अपने से नीचे उनका ध्यान रखेंगे। टीचिंग the illiterate, वो अनपढ़ों को पढ़ाएंगे बिल्कुल नहीं, वो क्या करेंगे, गार्ड करेंगे सिटी को, यही तो लिखा था। तो जो बच्चे हैं जिनको सबसे ज़्यादा एजुकेशन अच्छी मिलनी चाहिए, वो क्या करेंगे भाई, वो सिटी का ध्यान रखेंगे, ऐसे लिखा है। ओके जी, चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन, एक बच्चे का कहना है मैम आप बहुत अच्छी हो। भाई एक बार मेरे घर पे आके पूछ लेना कितनी अच्छी हूँ मैं, तुम्हें भी घर से बाहर निकाल देंगे। <laughs> ठीक है, कोई अच्छी नहीं है, मैं बहुत खतरनाक चीज़ हूँ, तुम पढ़ाई पे ध्यान दे लो। आ जाओ। What tool does Aristotle advocate to teachers to develop good habits in students? कि बच्चों को गुड हैबिट्स स्टूडेंट्स में कैसे पढ़ेंगे, रीडिंग करके, राइटिंग करके, रेपिटेशन करके, क्वेश्चनिंग करके। पहले तो हमें ये नाम ढूंढना पड़ेगा, पहले हमें एरिस्टोटल ढूंढना पड़ेगा। चलो फिर ढूंढते हैं एरिस्टोटल, कहाँ हो तुम एरिस्टोटल? चलिए फिर ये है पहला पैराग्राफ, ठीक है, ढूंढो जल्दी से, जल्दी से ढूंढेंगे कहाँ लिखा है एरिस्टोटल। यहाँ तक तो प्लाटो प्लाटो ही चल रहा था, इसको प्लाटो को हटाते यहाँ पर नहीं मिलेगा, इस वाले पैराग्राफ में देखो मिला, बताएंगे भाई। Aristotle consider human nature, habit and reason to be equally important forces to be cultivated in education. उसने कहा कि हैबिट और रीजन, ठीक है, से क्या होगा भाई, कल्टीवेशन होगी एजुकेशन की। The ultimate aim of which should be produce good and virtuous citizen. He propose the teachers, यहाँ से पढ़ेंगे हम, यहाँ से टीचर्स को उन्होंने कहा कि वो अपने बच्चों को सिस्टमैटिकली लेकर आए। The repetition be use, क्या चाहिए भाई, रेपिटेशन चाहिए, ठीक है। कहीं पर भी जो है अभी तक कोई और वर्ड नहीं आया था, रीडिंग राइटिंग रेपिटेशन, क्या हो जाएगा, रेपिटेशन। टीचर से वो क्या चाहते थे कि वो बार बार एक चीज को पढ़ाएंगे तो बच्चों को याद होगी। So we'll be going with option number 3, option C is the correct answer, repetition, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आप सभी की सामने। Aristotle believe that virtuous citizen, ये तो मैंने अभी अभी पढ़ा था, virtuous citizen could be produced by cultivating, ये तो अभी अभी पढ़ा था, चलो फिर देख लेते हैं। ओके, क्या पढ़ा था भाई? Aristotle considered human nature, habit and reason to be equally important forces to be cultivated in education, the ultimate aim of which should be produced good and virtuous citizen. किसकी बात की थी? हैबिट एंड रीजन की। किसकी बात की थी बेटा? हैबिट एंड रीजन की। Can we find habit and reason in options? Yes, the B option is the correct answer, habit and reason. वाह बहुत बढ़िया, सही है। चलिए फिर आगे। इतना आसान होता है ये, इसमें कुछ होता ही नहीं है बच्चे, है ना। हमें पैराग्राफ पढ़ने में कितना ज़्यादा झोल लग रहा था, कैसे पढ़ेंगे इसको, कैसे हो पाएगा। ठीक है, यही लास्ट क्वेश्चन आप करेंगे एंड ये मैं आपको होमवर्क में दे जाऊँ। चलो तो ये हम रख लेते हैं होमवर्क का क्वेश्चन। कल की क्लास में मैं आपको यहीं से डिस्कस कराऊंगी, यहीं से। ये सब प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है, मैंने जान के डेट नहीं डलवाई है। 2020 के 2019 के क्वेश्चंस कल के दिन में। इसके अलावा मैं आपको 2022 वाले क्वेश्चंस भी कराऊंगी, 21-22 के अगर मुझे मिल जाते हैं तो। ये है आपका क्वेश्चन, मैं आपको बता देती हूँ। Which of these statements is not true. आगे लिखा है सोक्रेट्स, देखिए सोक्रेट्स करके एक इंसान है, इसके आगे बारे जो है आपके सेकंड हाफ में लिखा होगा। Encourage the listener to come up with original ideas. Socrates considered music and physical education as important aspect of learning. Plato's method of education can be called extreme. The Republic was written around 360 AD. भाई आपको तो ये आंख बंद करके मार्क कर देना चाहिए था, मैंने अभी अभी बोला था BC, before Christ, और यहाँ लिखा है AD, तो इसका आंसर not true में तो आपका भाई करते करते होमवर्क वाला क्वेश्चन भी हमने आंख बंद करके मार्क कर सकते थे, ये हमने पढ़ा भी नहीं था लेकिन हमें इसका तो पता था। चलिए तो ये था बच्चों, छोड़ दीजिए होमवर्क, आज आपको होमवर्क नहीं बताना, आज आपको बताना है कि क्लास आपको कैसी लगी। ठीक है, आज आपको बताना है कि क्लास आपको कैसी लगी, आपने आज की क्लास में जो क्वेश्चंस किए क्या वो आपको पसंद आए, समझ में आए, या फिर आपको मज़ा नहीं आया, है ना। तो जो बातें आप बोलना चाहते हो, मज़ा आया नहीं आया, पसंद आया नहीं आया, सॉल्व हुए नहीं हुए, ये सारी बातें आज मुझे कमेंट सेक्शन में मिलनी चाहिए। जैसे आपका होमवर्क का आंसर होता है, ऐसे इस सवाल का जवाब आप मुझे देंगे कि क्लास आपको कैसी लगी। बच्चों आप सभी जानते हो कि हम सभी आ रहे हैं, जो भी राजस्थान के आसपास के एरिया में रहता है, यानी कि जयपुर के एरिया में रहता है, जयपुर के आसपास के एरिया में रहता है, सीकर हो गया, उसके आसपास के और प्लेसेस हो गए, है ना, जो भी यहाँ पर आ सकता है, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप सभी हमसे मिलने के लिए आइएगा। हमारे चैनल पर ऑलमोस्ट 12 मिलियन होने वाले हैं और अभी आप लोगों के सपोर्ट की भी बहुत ज़रूरत है। तो जो भी आपके दोस्त हैं जिनके फ़ोन में अभी तक, या जो भी आपके फैमिली मेम्बर्स है पढ़ाई, वो पढ़ाई नहीं कर रहे हैं, अगर आप क्या कर देंगे भाई, चैनल सब्सक्राइब कर देंगे तो 12 मिलियन हमारे 7 तारीख तक पूरे होने की थोड़ी उम्मीद हो सकती है। अभी रहते हैं ऑलमोस्ट मान के चलिए कि कितने बच्चे अभी रहते हैं, ऑलमोस्ट 30,000 अभी रहते हैं। ठीक है, तो 30,000 अभी सब्सक्राइबर्स जो है चैनल पर कम है और होपफुली ये 7 तारीख तक अगर हो जाते हैं तो सेलिब्रेशन में चार चांद लग जाएंगे बच्चों। तो राजस्थान जागरूक मेला आप सभी का है, ये रोजगार जागरूक मेला आप कह सकते हैं, ये मीटअप है जिसमें आपको आपकी सिलेक्शन में जिस तरह की कमियां आ रही हैं ये सारे क्वेश्चंस भी आप आके पूछ सकते हो, अपने टीचर से मिल सकते हो, गाइडेंस ले सकते हो।
आप सभी को मिलना है 7 अप्रैल सुबह 11 बजे Mannat marriage garden, Riddhi Siddhi circle के पास, ठीक है भाई। आपका क्या है, गोपालपुरा बाईपास है जो कि जयपुर में है, राजस्थान के। तो जयपुर आप सभी मिलिए हम सभी से, यानी कि संडे को सुबह 11 बजे। कल आप लोगों की क्लासेस होंगी और बिल्कुल होंगी, आपको लगेगा कि कल कैसे मिलेंगी, फिर कल क्लास होने के बाद हम लोग बहुत अर्ली मॉर्निंग जो है निकलने वाले हैं, तो कल की क्लास कोई कैंसिल नहीं है, आप सभी को कल की क्लास में आना है। कल मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कराऊंगी, 22-21 के क्वेश्चंस कराऊंगी, जैसे आज आपने अच्छे से क्वेश्चंस किए हैं, इन सभी की बात होगी। पटना बिहार में भी बहुत जल्दी आना होगा, बस इसी तरह से परिवार अगर बढ़ता रहा तो बहुत जल्दी हम पटना बिहार में भी आएंगे और स्टेट्स में भी आएंगे। तो चलिए फिर मिलते हैं कल सुबह आप सभी के वीकली टेस्ट वाली क्लास में। कल आपका वीकली टेस्ट है, भूलना नहीं, सारे के सारे टाइप के क्वेश्चंस मैं आपसे पूछने वाली हूँ। तो चलिए फिर मिलते हैं सुबह 8:30 बजे आपके अपने चैनल Rojgar with Ankit पर। तब तक के लिए नमस्कार, गुड नाइट।